शाजापुर में माई के जाने की जिद पर अड़ी रही पतिनी को गुसाए पती ने गोली मार दी पतिनी के पेट पर गोली लगने से वह लहु लुहान हो गई गोली के आवास सुनकर ग्रामिनों ने मौके पर पहुँच कर गायल महीला को अस्पताल ने भरती कराया वहीं सूचना के बाद पहुच जे पुलस ने आरोपी पती को रासत में ले करता मंचा बरामत कर लिया है 55 साल के पती ने 12 साल पहले गोंडा की रहने वाली महीला से दूसरी शादी की थी पहली पतनी की बीमारी के चलते मौत हो गई थी पलस ने आरोपी से पूछता शुरू कर दी है थाना कांट शेद्र के गाउं भंडेरी निवासी 55 साल के गुल महमद अपनी 33 साल की पतनी रेश्मा और दो बच्चों के साथ मेरेट में कपड़े की फेरी लगाने का काम करते हैं गुल महमद पांच दिन पहले अपने गाउं आया था गुरूवार सुबह पतनी भी घर आ गई थी पतनी अपने माई के जाने के जिद करने लगी इसी दिद को लेकर पती पतनी के बीच जगड़ा हो गया था विवाद इतना बड़ा कि पती ने कमरे में से तमंचा निकाल कर पतनी के ऊपर गोली चला दी गोली पतनी के पेट में लगी जिससे वह घायल होगी गटना के समय बच्चे बहार खेल रहे थे गोली के आवाज सुनकर गरामिन घर के अंदर पहुचे उसके बाद पुलिस को सुशना दी गई गरामिनों ने घायल महिला को राज की मेडिकल कॉलेजन भरती करा है जहां उसकी हालत गंबीर बने हुई है वहीं सुशना के बाद पहुचे पलिस ने आरोपी पती को हिरासत में लेकर दा मंचा बरामत कर लिया है क्या किया उसना उसके क्या किया है क्या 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 है उसके संदूक में कार्टूत रखे बहुत सारे अच्छा तमंचा भी रखा हुआ है ग olmamata, सुशना की की अच्छा ऐसा सुशना लांत जा हुआ है वहा उसे हान उसके साम जा नवा दू गवली ऐसे संदूक मैं डॉले आजैक्या है सामेद्वा पंट्रमश्स सान पांचा उसल प्ता दो निमानॉट मारए ईक मतले तो अधन सबस्क्राइब अधनारों पर दिसलिंगे मुझा। उनसे तुम पता करवा लेना कितना बच्चे तुमारे? दो है भाई, एक लड़की लड़का क्या नाम लड़के का? नुरुम हुलमन और लड़की का? नाजिया तुमारा माईका काँ है? गोंडा जिला गोंडा? गर का मोबाल नमपर है? तुमार पास अपना गर का? भाई आजिया थाना तिलर पर सुझना प्राप्त थी कि एक विक्ति को नगरिया मोड के पास में इसके पेट में गोली लगी है सुझना पर तर्थकाल पोलिस और मौके पर पहुचा गायल का उप्चार कराया जारा है गायल का नाम अर्विंद है जो धाना मद्रा पुरुषेत्र का रहने वाला है पर जिनों गी तहरीर के आधार पर अभेवव पंजिकत कराया जारा है और सिग्रीस में कारवई करायी जारी है